हेलो दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं डेक्सोना और gentamicin injection की। इन दोनों इंजेक्शन को किन किन बीमारियों में दिया जाता है, क्या इनके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और कितनी मात्रा में इन दोनों injections को लगाया जाता है, वो सारी जानकारी आपको आगे वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरीके के मेडिसिन एवं हेल्थ से संबंधित वीडियोस देखने के लिए मिलते रहेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम समझ लेते हैं दोनों इंजेक्शन की कुछ बेसिक जानकारी, जैसे कि जेंटालाइफ इंजेक्शन के अंदर हमें एक ही साल्ट देखने को मिलता है जो कि जेंटामाइसिन है और ये एक प्रकार की एंटीबायोटिक मेडिसिन है। यहाँ पर ये थर्टी एम एल की बाइल है जो कि एक एम एल में चालीस एम जी तक इसमें जो डोज़ है वो रहता है। डेक्सानो के अंदर हम बात करें तो इसके अंदर हमें डेक्सामेथासोन एक ही सॉल्ट मिलता है जो कि एक तरह का स्टेरॉइड है। एक एम एल में हमें चार एम जी तक ये डोज़ इसका जो है मिल जाता है। ट्वेंटी एम एल की बाइल है और ये थर्टी एम एल की बाइल है जो कि किसी भी मेडिकल स्टोर पर हमें अवेलेबल मिल जाते हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि इन दोनों इंजेक्शन को साथ में मिलाकर किन किन बीमारियों में दिया जाता है। तो यहाँ पर हम देखें तो फीवर में सबसे ज़्यादा इन दोनों इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है और लंग इन्फेक्शन, ईयर और eye infection, bacterial infection, genital infection, UTI, इन सभी कंडीशन में भी इन दोनों इंजेक्शन का यूज़ किया जा सकता है। हम बात करेंगे कि इन दोनों injections का जो डोज़ है यानी कि कितनी मात्रा में इन दोनों injections को मिक्स करके दे सकते हैं। तो जैसा आप यहाँ पर मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं, एडल्ट में दो एम एल जेंटामाइसिन और वन एम एल डेक्सा, इन दोनों को मिक्स करके एक एडल्ट व्यक्ति में I am दे सकते हैं। और बच्चे जो कि पाँच साल से ऊपर के हैं उनमें वन एम एल जेंटामाइसिन और one M L dexa I M बच्चों में भी दिया जा सकता है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे इन दोनों इंजेक्शन से होने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, स्लीपीनेस यानी कि आपको थकावट और बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, हार्ट बीट आपकी इंक्रीज़ हो सकती है, जो कि अभी तक ये साइड इफ़ेक्ट हैं देखे जा चुके हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे प्रिकॉशंस की, यानी कि इन बातों का हमें ध्यान रखना है, जैसे कि इन दोनों injections का ओवरडोज नहीं होना चाहिए और एक्सपायरी डेट को आप हमेशा चेक करके ही किसी मेडिसिन या फिर injections का यूज़ करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव और मेडिसिन से संबंधित वीडियोस डेली अपडेट के साथ मिलते रहेंगे। बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में।